अस्सलाम वालेकुम and welcome to Wild Rush. आज की इस वीडियो में मैं आपको मिलवाने वाला हूं एक ऐसे डॉक्टर इंसेक्ट से, डॉक्टर कीड़े से, जो कि टीका लगाने में, इंजेक्शन लगाने में बहुत ज़्यादा माहिर है और ज़िंदगी में लाजमी कभी ना कभी आपने भी उससे ज़रूर जो है इंजेक्शन लगवाया होगा। यकीनन आप इस थोड़ी सी बात से समझ गए होंगे कि आज मैं किस इंसेक्ट से आपको मिलवाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, बने रहिएगा मेरे साथ और देखते रहिएगा Wild Rush. तो हमारी आज की वीडियो का कंटेंट है, हमारी आज की वीडियो के मेहमान है हमारे Yellow Paper Wasp. अभी ये इस वक्त फुल अटैकिंग मोड में बैठी हैं, समझ लेंगे 500 से 600 के करीब जो डॉक्टर है ना, मुझे इंजेक्शन लगाने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हैं। अभी जिस टहनी के ऊपर इसका छत्ता लगा हुआ है, मैं अपने सौ से इसको कट करूंगा ताकि आपको ज़्यादा क्लैरिटी के साथ मैं दिखा सकूँ। तो ख़तरा भी है, हो सकता है मैं आपको मोटा नज़र आऊँ, तो वीडियो में यहाँ से कट करता हूँ। सबका ध्यान जो है मेरी तरफ है और किसी भी वक्त जैसी टहनी नीचे होगी सारी की सारी जो मेरे ऊपर और कैमरामैन के भी ऊपर। तो मैंने अपने भागने के लिए फुल इंतज़ाम कर लिया है, जैसी हल्का या थोड़ा सा नीचे होगा तो मैं भाग पड़ूंगा। तो अभी तकरीबन कट कर लिया मैंने, अभी इसको मैं आहिस्ता आहिस्ता से नीचे करूँगा। ये अभी <laughs> तो इस वक्त बड़ी मुश्किल से बची है मैं और मेरा कैमरामैन। हमारी टहनी जो है वो नीचे आ चुकी है। आ, <laughs> तो उम्मीद है अब आपको ये छत्ता, ये हाइव, ये खक्खर जिसको बोलते हैं, क्लियर नज़र आ रहा होगा। तो ये है हमारे Yellow Paper Wasp, जिसको Oriental Paper Wasp भी बोलते हैं, कॉमन Yellow Paper Wasp भी बोलते हैं। इसका साइंसी नेम polistes Watti है। इसको पाकिस्तान और इंडिया में मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ नामों से जाना जाता है। हमारी पंजाबी ज़ुबान में इसको पीले भूड़ कहते हैं, इसको डेमू कहते हैं, इसको भीड़ कहते हैं, प-, पश्तो में इसको मच्चे कहते हैं। आपकी ज़ुबान में, आपके एरिया में इसको किस नाम से जाना जाता है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो ये जो Yellow Paper Wasp भीड़ों का छत्ता आप देख रहे हैं, इनका तल्लुक कीड़ों के वेस्पिडाई ख़ानदान से होता है और इस तरह के इंसेक्ट्स कीड़ों की जो दुनिया में 300 से ज़्यादा इकसाम पाई जाती हैं। ये जो इकसाम है ये इंसानी आबादी में रहना पसंद करती है। दीवारों के अंदर जो दरारें होती हैं उनके अंदर अपना छोटा सा छत्ता बना लेती हैं और दरख्त, इस तरह के जो सायादार दरख्त होते हैं वहाँ अपना छत्ता बनाती हैं। ये जो छत्ता आप देख रहे हैं ये तकरीबन 3 से 4 महीने पुराना है। ये इसका बैक व्यू है, फ्रंट व्यू भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसको टा-, टहनी को कट करके किसी और जगह पे लेके जाके इसका जो है सारे का सारा स्ट्रक्चर आपके साथ शेयर करूंगा। इस छत्ते के ऊपर तकरीबन 500 से 600 के करीब जो हैं ये भीड़ें बैठी हुई हैं और फुल अटैकिंग मूड में बैठी हुई हैं। अपने परों की भिनभिनाहट से मुझे आगाह कर रही हैं कि अगर तुम हमारे पास आए या हल्की सी भी मूवमेंट की तो ये सारी की सारी मेरे ऊपर अटैक कर देंगे। इन भीड़ों का छत्ता बनाने का प्रोसेस जो होता है बहुत कमाल का होता है। ये जो भी आप छत्ता देख रहे हैं ये तकरीबन 3 से 4 महीने पुराना है।
छत्ता बनाने का इब्तदाई काम जो है कि मादा भीड़ करती है। इस तरह की टहनियों से, मुख्तलिफ़ तरह के पत्तों से, शाखों से फ़ाइबर के छोटे छोटे रेशे इकट्ठे करके अपने मुंह में जो लाभ होता है उसको मिक्स करके एक हेक्साडोनल टाइप का सेल बनाती है और उसी में अंडा देती है। फिर उस अंडे से लार्वा निकल लार्वा बन के जब बच्चा निकलता है तो वो अपनी जो है माँ का साथ दे के उस छत्ते को और बढ़ाता है। इन भीड़ों की बहुत सारी इकसाम ऐसी हैं। एक्चुअली मैं अपना साड़ी इसलिए चेंज कर रहा हूँ क्योंकि ये अपने अटैकिंग मोड में बैठी हुई हैं और बार बार मुझे आगाही दे रही हैं। इन्हीं जो है भीड़ों की बहुत सारी इकसाम ऐसी हैं जो दूसरे छतों के ऊपर हमला करके उस छत्ते के ऊपर कब्ज़ा कर लेती है और बहुत सारी इकसाम ऐसी हैं जो कि दूसरे छत्ते पर जाके मदद देती हैं, हेल्प करती हैं छत्ते को और बड़ा बनाने में। इनका लाइफ टाइम की बात की जाए तो इनका लाइफ टाइम कुछ ख़ास नहीं होता, वो डिपेंड करता है कि छत्ते के ऊपर हाइव के अंदर इनकी पोस्ट क्या है। अब आते हैं इनकी खुराक की तरफ। ये खाते क्या हैं? ये शिकारी कीड़े हैं जो कि छोटे कीड़ों को, लार्वास को, caterpillars को, मक्खियों को खाना पसंद करते हैं और ये उन कीड़ों को खाते हैं जो कि हमारे फलों को नुकसान पहुंचाती हैं। तो इस वजह से ये हमारे इन्वायरमेंट का भी एक बहुत अहम हिस्सा है। तो अब आते हैं मेन टॉपिक की तरफ, इनके स्टिंग अटैक की तरफ कि इनके जहर में ऐसा कौन से केमिकल्स होते हैं जो कि मुँह जैसे पतले बंदे को मोटे कर देते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा इनके स्टिंग अटैक में तीन तरह के केमिकल्स होते हैं जिनमें हेलोरोनिडेज, फेसफोलिपेस और हिस्टामाइन शामिल होते हैं। इनकी जहर की पीएच शहद की मक्खी की पीएच से ज़्यादा होती है। शहद की मक्खी की ज़्यादा से ज़्यादा पीएच जो होती है वो 5.8 तक और इसकी पीली भीड़ की जो है डेमो की जो पीएच होती है वो 6.8 तक होती है, सात तक पीएच नहीं होती। तो इनको भगा भगाने के, इनसे छुटकारा हासिल करने के बहुत सारे तरीके होते हैं। आप इनको पुदीने के पानी के जो है छिड़काव करके भगा सकते हैं। इनको धुआं अगर देंगे तो ये तब भाग जाएंगी। अगर आप इनको लहसुन और प्याज के को मिक्स करके, मैश करके उसको पानी को अगर इसके छत्ते के ऊपर डालेंगे तब ये उसकी स्मेल से भाग जाएंगे। और मेन तरीका जो आज मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ इस छत्ते को आपको क्लियर करके दिखाने के लिए, वो ये कि मैंने पेट्रोल और मिट्टी के तेल को मिक्स किया है इस शावर में और इस शावर का छिड़काव जो है मैं इस छत्ते के ऊपर करूँगा। तो आपको मैं छत्ता क्लियर तरह से दिखा पाऊँ और ये रास्ते में से इस छत्ते को साइड पे ले जाऊँ, इस वजह से मैं इस मिट्टी के तेल और जो पेट्रोल को मिक्स करके शावर से इसको शावर करूँगा ताकि छत्ता क्लियर हो जाए और मैं आपको बाकी की डिटेल जो है आपका साथ शेयर कर सकूँ। तो ये देखिएगा, अगर मैं आपको थोड़ा करीब से दिखाऊँ, देखते हैं प्रैक्टिकल किस हद तक ये है। ये देखें, इस वक्त ये काफ़ी तेज़ हो चुकी हैं। अगर किसी एक ने भी अटैक कर दिया तो एक के अटैक करने की वजह से हार्मोन्स निकलेंगे, जिस वजह से सारी की सारी जो हैं मेरे ऊपर अटैक करेंगी।
आपने कोशिश करनी है कि आपका ये शावर काम करता हो, ये ना हो कि एंड टाइम आके आपका शावर काम करना छोड़ दे। <laughs> तो तकरीबन छत्ता हमारा जो है खाली हो चुका है। अभी मैं उसको वहाँ से कट करूँगा। <laughs> तो मैंने पूरे के पूरे छत्ते को बाहिफाजत जो है उतार लिया है। अब इसको एक साइड पे ले जाके आपको इसका जो है व्यू दिखाता हूँ कि छत्ता का सीन क्या होता है। मेरे ख्याल से ये सही रहेगा। तो ये रहा हमारा हाइव, भीड़ों का हाइव। अभी आप देखें कांटे भी हैं। अभी अगर आप देखें तो ये कितना खूबसूरत हेक्सागोनल टाइप का इन्होंने छोटे-छोटे सेल्स के साथ ये छत्ता बना रखा है। ये जो अभी आप फ्रेश ताज़ा देख रहे हैं, अ, इनके अंदर लार्वा जो है बन चुके हैं। अंडों के बाद लार्वा का जो प्रोसेस है वो तकरीबन पूरा हो चुका था। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, वो देखें ये अभी लार्वा, वो देखें अभी हिल रहा है। ये वन टू थ्री गो, ये, ये देखें ये हैं इसके लार्वास। इनके बाद जो फाइनल होगा वो adult होंगे और adult होने के बाद ये आपको काटने के लिए, आपके ऊपर अटैक करने के लिए तैयार हो जाएंगे। अभी छत्ता देखें, ये एक छत्ता है, दो और तीन। ये छत्ता तकरीबन, अ, पंद्रह से सोलह दिन पुराना है और ये तीन से चार महीने पुराना। तो हाइव को, छत्ते को, खक्खे को आपने देख लिया, वीडियो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। मेन चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर ये भीड़ें आपके ऊपर अटैक कर दें तो आप इसकी पेन से रिलीफ हासिल करना चाहते हैं, बहुत सारे देसी तरीके होते हैं। आप उसके जहाँ पे उसने अटैक किया आप वहाँ पे लहसुन रगड़ सकते हैं, प्याज रगड़ सकते हैं, टूथपेस्ट लगा सकते हैं। बेहतर तरीका ये है कि आप साबुन से उसको बार-बार धोएं, बर्फ़ की टकोर करें या आप उसके ऊपर परफ्यूम जो है लगा सकते हैं। बेहतरीन, अगर फिर भी आपको रिलीफ हासिल नहीं हो रही तो सबसे बेहतरीन और आसान हल ये होता है कि जल्दी ही अपने डॉक्टर से रजू करें और फौरी रिलीफ हासिल करें। तो ये थी Yellow Paper Wasp, भीड़ें और डेमो के बारे में शॉर्ट सी ऑथेंटिक Information। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी और जगह पे, किसी और लोकेशन के साथ, किसी और जगह पे इंसेक्ट, रेप्टाइल्स, एनिमल या बर्ड के साथ। देखते रहिएगा Wild Rush। अभी टाइम है इस छत्ते को किसी छांव में रखने का। अगर वो मक्खियाँ आई, भीड़ें आई तो अपने बच्चों को बचा लें।